नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। कर्म शुद्ध है तो भाग्य भी शुद्ध है, भाग्य जागृत है तो किसी भी कार्य में बाधा उत्पन्न नहीं होती है और हर तरह का कार्य मनचाहा कार्य निर्विघ्न संपन्न होता है। यदि भाग्य जागृत है तो आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। भाग्यशाली व्यक्ति जिस काम में हाथ डालता है उसे उस काम में निश्चित ही सफलता मिलती है। मिट्टी में भी हाथ डालता है तो वो मिट्टी सोना बन जाती है। भाग्यशाली व्यक्ति अपना जीवन तुरंत बदल लेते हैं और औरों का भी जीवन बदलने की ताकत रखते हैं। यदि आप भी भाग्यशाली बनना चाहते हो, हर काम में सफलता प्राप्त करना चाहते हो, तो आज का ये उपाय आपके लिए रामबाण सिद्ध होगा। जी हाँ दोस्तों, हम आज भाग्यशाली बनने के ऐसे उपाय बता रहे हैं जिसे आपको सावधानी से उपाय करने, कुछ ऐसे उपाय करने होंगे जिसे हम टोटके बोलते हैं। टोटके करने से कुछ लोग इसका गलत अर्थ निकालते हैं, जबकि सात्विक उपाय होते हैं और पूजा पाठ का ही हिस्सा होते हैं। इसलिए हम ये टोटके बता रहे हैं, ये आप करेंगे तो आप जल्दी भाग्यशाली होंगे और आपको हर काम में सफलता प्राप्त होगी और आपको करोड़पति बनने से, धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। दुर्भाग्य से बचने के लिए शारीरिक दोष, वास्तु दोष और कर्म दोष से दुर्भाग्य निर्मित होता है। शरीर के सभी छिद्रों को अच्छे जल से धोएं, शौचालय और स्नान घर का वास्तु सुधारें। ऐसा कोई कर्म न करें जिसे आपको पछताना पड़े। पूजा स्थान पर बांस से बनी हुई अगरबत्तियां न जलाएं। बांस के जलने से दुर्भाग्य पैदा होता है। अगरबत्ती का इस्तेमाल ना करें जिसमें लकड़ी की तीलियां लगी हो या बांस की तीलियां लगी हो, केवल धूप बत्ती जलाएं। दूसरा है, पिंजरे में आप किसी भी पक्षी को ले जाते हुए देखते हो या पक्षी पिंजरे में है या पक्षी कहीं फंसा हुआ है तो आप उन पक्षियों को आज़ाद कर दें। इस कार्य से आपके ऊपर कैसा भी कर्ज हो आप उसे मुक्त हो जाएंगे। लेकिन आपने अपने घर में किसी पक्षी को पिंजरे में रखा है तो आज नहीं तो कल आप कभी भी भयंकर कर्ज के बोझ तले दब जाएंगे। इसलिए घर में किसी भी पक्षी को बंद करके या पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। तीसरा, धन के नुकसान से बचें। यदि बेवजह धन का नुकसान हो रहा है, धन चोरी हो रहा है, डूब रहा है या कोई पैसा कहीं फंस गया, गायब हो रहा है या गबन हो रहा है कहीं पे, तो रोज सुबह नीम की लकड़ी से दातून करें। रात को जूठे बर्तन रसोई में न रखें। उत्तर दिशा में बैठकर ही भोजन करें और भोजन की थाली में हाथ ना धोएं। चौथा टोटका है, एकादशी का व्रत रखें। हिंदू धर्म में एकादशी और प्रदोष का व्रत रखने के पीछे यह विज्ञान यह भी है कि आपके चंद्र और शनि के खराब असर को बेअसर कर शुभता में बदल देता है। प्रत्येक पक्ष, कृष्ण और पक्ष और शुक्ल पक्ष के ग्यारह और त्रयोदशी को विधि पूर्वक व्रत रखेंगे तो निश्चित ही आपके जीवन से निर्धनता और सभी तरह के संकट दूर हो जाएंगे।
यदि आपके घर में कोई मांगलिक कार्य होने वाला है या बाधा आ रही है, आप चाहते हो यह कार्य निर्विघ्न संपन्न हो, तो इसके लिए एक उपाय है। जिस दिन मंगल कार्य हो उस दिन एक मुट्ठी गेहूं ले और उसे लाल कपड़े में बांधकर पोटली बना ले। फिर उसे घर की पूर्व दिशा के किसी भी कोने में रख दें। आपका जो भी मंगल कार्य है ईश्वर की कृपा से, अपने इष्ट देवी की कृपा से बिना किसी बाधा के पूरा हो जाएगा।
साहस और आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए एक लाल रंग के कागज का टुकड़ा लें।
उसे त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार काट लीजिए। तीन भुजाएं बराबर होनी चाहिए। इस त्रिभुज वाले टुकड़े को अपने काम के स्थान पर रखें जहां से आप बराबर देख सकते हो, यानी आप जहां बैठते हो उसे सामने चिपका के रखें लाल त्रिभुज को। इसे आपका मणिपुर चक्र इंप्रूव होगा और आपके साहस और आत्मविश्वास का स्तर बढ़ जाएगा। हमारे भाग्य का संबंध कपड़ों से भी होता है, रंग से भी होता है। अतः आप कौन से ग्रहों के वस्त्र पहनते हो इससे भी आपका भाग्य निर्मित होता है। यदि आप राहु और केतु से संबंधित काले मटमैले रंग के कपड़े पहन रहे हो तो जीवन में अचानक आने वाले संकटों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए आपको अपने वस्त्रों में पीले रंग का उपयोग करें। पुरुषों को अपने वस्त्रों में चमकदार सफेद, गुलाबी, आसमानी रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। मालामाल होने का टोटका, यदि आप मालामाल होना चाहते हो तो काली मिर्च के पांच दाने लें और अपने सिर के ऊपर से सात बार उसार लें। बाद में किसी चौराहे या किसी सुनसान जगह पर खड़े होकर इन चारों दिशाओं में चार दाने फेंक दें। चार दानों को चार दिशाओं में फेंक दें। फिर पांचवें दाने को ऊपर आसमान की ओर फेंक दें। इसके बाद चौराहे पर पुनः लौटते वक्त पीछे पलटकर न देखे। माना जाता है इस उपाय से अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।